हेलो एब्रीवन नमस्कार सभी को मैं आप सभी का स्वागत करता हूं स्टड़ी कैपिटल के अनले लर्निंग प्लाटफॉर्म पे जिसमें अभी हम स्यू येटी 2023 के लिए जो पीजी का कोर्स है हमारा पॉलिटिकल साइंस का उसके जितने होट टॉपिक्स हैं जो कि एक्जाम प्रबैबिलिटी बहुत ज्यादा है कि लगबग 2-3 कोशिंज हो लेकिन एक कोशन दो फिक्स होता ही होता है तो सबसे पहले शुरू करने से पहले मैं अपना परच्या बता दूं कि जो लोग ने पहली वीडियो हमारी ना देखिए हो हमारी स्कॉर्स की जो हमारी इस नहीं हमारी इस वीडियो पर नहीं आए हो दिनको थियोरी ओफ पॉंप्स के बारे में ही पढ़ना हो उनको मैं अपना परच्या बता दूं कि मेरा नाम सत्यम है और मैंने से यूटी 2022 को क्वालिफाई किया था और काफी अच्छे माक्स के साथ में क्वालिफाई किया था मेरी पर सब्सक्राइब मेरा सेलेक्षिं एच्छी यू पॉंटीचरी इंवर्सिटी सभी लगबख सबी ततनी पर्यमर उन्वेश्टी से हमारी सभी मेरा सेलेक्षिंट हो गया था अगर हमारे कोर्स की तो यह हमारा कॉर्स है जिसमें हम क्या कहते हैं अभी फिलाल हम प्री टॉपि ले सकते हैं आगी की वीडियो में को कुछी समझ में आ जाएगा कि हमारा достiałem करने का आपको क्या फाइदा मिलेगा क्योंकि यह जर्नी आपको हाण वर्क से नहीं कर सकते हैं आपको हाढ़र है हम एक टॉपिक को बहुत सारा पढ़ रहे लेकिन young में तो वह आता ही नहीं कभी-कभी-कभी-कभी-कभी परने पौटी से लिए लेकर उसे पढ़े जाते उसमें ध्यान लगाए जाते लगाए जाते यां प Training जींड़े च skincare सभी को एकदम अच्छे मांक्स के साथ में कि मुझे सभी में ना सर्फ एड्मिकेशन मुले बलकी मेरी राइंग टॉप में रहे मैंने सभी exams को excel किया मेरा experience में आपके साथ share करूँगा मेरी journey आपके साथ share करूँगा और मैं आपको विश्वार दिला सकता हूं कि अगर आपने smart work किया discipline way में work किया और देखा कि क्या जरूरी resources हमारे लिए उनको आप लीजे क्या जरूरी resources नहीं है उनको आप हटा द देश की primary universities जैसे JNU, BHU इन सभी में आप master's कर सकते हैं तो हमने जो पिछली वीडियो थी हमने उसे प्लैटो का पूरा introduction पढ़ लिया था ठीक है प्लैटो की जितने थियोरी जिन डिरक्टिव अप्रोच प्लैटो का प्लैटो का डियलेक्टिकल अप्रोच प्लैटो आइड आप उस लिंक पे क्लिक करके उस वीडियो पे जा सकते हैं और पूरा का पूर जो प्लैटो को इंटोडक्शन है वो जान सकते हैं कि इस वीडियो में हम बात करेंगे प्लैटो की theory of forms के बारे में देखिए जो form word है प्लैटो का यह form word ही निकलता है theory of ideas से यानी form क्या है प्लै तो normative thinker है प्लैटो एक teleological thinker है अब क्यों होते हैं यह सारी चीज़ें वह आती है उनकी theory of forms से यह theory of forms जो है यह बहुत हद तक सॉक्रेटेस की theory से देखिए सॉक्रेटेस हो थे वह महान philosopher थे ग्रीक एथन सिटी स्टेट के इनको की वह उनके अपनी सोसाइटी के उनके जो व्यूस थे वह मैक्च नहीं होते थे सुसाइटी का पोजिशन में जदी तब का narrative था उसके पोजिशन में था इसलिए उन्हें देकर उनको मृत्ति उद्ण उनको capital punishment भी दी गई थी और जब कहके थे प्लैटो को capital punishment दी जा रही थी तब प्लैटो के पास भागने का भी option था लेकिन प्लैटो ने भागने को मना कर दिया प्लैटो ने बोला कि भाई मेरा शरीर अगर मर जाएगा तो मेरे आइडियास जो ह हमेशा जो material चीज़े होती है जितनी हमारे material चीज़ें होती है असपास उन सभी की उपर philosophy को रखते थे वह मानते थे कि philosophy ही real knowledge है ठीक है अब अगर बात knowledge की आ गई है तो हम प्लैटो की जो आइडियास यानि belief और knowledge की भीच में डिफरेंस उसको जानी लेते हैं देखिए अब अगर knowledge इन फॉलिबल होती है तो यह knowledge है क्या जाकि प्लैटो जो है वह आईडियास और material चीज़ों को डिवाइड कर देते हैं प्लैटो क्या बोलते हैं कि हमारे आसपास जितनी भी materialistic चीज़ें है ठीक है हम आसपास जितनी भी materialistic चीज़ें देख रहे हैं वह सारी के स सारी सिर्फ एक shadow है तो रियालिटी तो ही नहीं यानि हम आसपास जितना भी हमारे देख रहे हैं इस्टूडियो देख रहा हूं आप जिस रूम में बैठके पढ़ रहे हैं आप उस रूम को देख रहे हैं हमारे जितनी भी चीज़ें हैं वह सिर्फ एक material चीज़ें हैं और होता है सिर्फ एक shadow होता वह रियालिटी नहीं है हम आसपास जितनी भी चीज़ें देख रियालिटी नहीं है प्लैटो क्या कहते हैं देखे प्लैटो ने डिफ्रेंशीट किया है बिलीफ और नौलेज में देखे आप इसको आप ध्यान से समझिएगा प्लैटो क्या कहते हैं इसे जो प्लैटो का यह जो विव स्क्रेटिस इंस्पायर होता है प्लैटो क्या कहते हैं कि हम सभी का जो बिलीफ है ठीक है वो अलग-अलग हो सकता है देखिए सपोस करिए कि मुझे कोई चीज ब्यूटिफुल लगे मेरे लिए कुछ इस ब्यूटिफुल है वो चीज आपके लिए ब्यूटिफुल नहीं है मेरे लिए यह ब्यूटिफुल नहीं है ठीक है यह मेरे लिए अच्छा यह मेरे लिए बुरा है ठीक है लेकिन यह बिलीव जो है यह अलग-अलग हो सकता है जो नहीं हो सकती है मगर इसके पीछे का जो आइडिया है वो क्या है ब्यूटी ठीक है ब्यूटी होगी वो सब के लिए एक ही ही क्योंकि ब्यूटीफुल के पीछे का आईडिया है ब्यूटी ठीक है ब्यूटीफुल सब के लिए अलाग अलाग हो सकता है और यह प्लैटो कहते हैं कि यह ही ही होती है यानी की ब्यूटीफुल की जो डेफिनेशन है ब्यूटीफुल क्या चीज है क्या नहीं है वह सब की लिए अलाग हो सकती है मगर जो ब्यूटी आभाई वह तो एक ही होगी beauty जो है वो एक ही होगी suppose करिए किसी को कोई flower है ठीक है वो खुश्बू दे सकता है किसी को खुश्बू पसंद नहीं आएगी वो बिलीफ है वो अलग-अलग हो जाएगा मगर उसके पीछे का essence क्या है उस जो खुश्बू है या किसी को बद्बू लग सकती है उसक है क्योंकि जो reality है जो knowledge है वो किसमें किसमें रिलाई करती किसमें होती है रेल्म आफ आइडियाज में किसमें रेल्म आइडियाज में फ्लैटो क्या कहते हैं भाई कि हम आसपा जितनी भी चीज़े देख रहे हम तो भाई इन में फसे हुए है हम क्या beautiful है क्या नहीं है पूरे करने में लगे हुए हैं मगर हम तो भाई reality से दूर है क्योंकि reality तो भाई realm of ideas में रहती है यह जो अपने आसपास देख नहीं तो अपने बिलीफ को अपनी rationality के साथ में अपने wisdom के साथ में प्रूफ कर से देखिए सबके लिए beautiful अलग अलग हो सकता है लेकिन जो एक wisdom वाला परसन होगा सॉरी जो एक wisdom वाला परसन होगा इसके पास rationality विस्टम है उसके लिए जो beautiful होगा वह knowledge होगी क्योंकि वह अपनी rationality के थुरू इस beautiful को प्रूफ कर पा रहा है कि भाई यह चीस beautiful क्यूं है वह अपने wisdom के थुरू अपनी rationality के थुरू अपने belief को प्रूफ कर पा रहा है तो उसका जो belief है वह knowledge बन जाती है तो एक अब देखिए हमने क्या क्या देखा हमने अभी तक क्या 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 कर देखा का confusion मत रखिएगा बिलकुल भी बहुत सिंबल टॉपेगे कि हमारे आश्व चीज़ें हैं वह materialistic चीज़ें ठीक है कि यह अच्छा यह बुरा है यह कुछ किसी चीज के लिए कोई चीज किसी के लिए बुरी हो सकती है कोई चीज बदबू हो सकती है लेकिन उसकी बिचाइशन्स होता है वह एक ही होता है और वह हो इसको नहीं कर सकता है देखिये हम यह डमाई कर सकते हैं अधर यह ब्यूटी कर सकता हूं वह ब्यूटी तो यह होती है तो ना ब्यूटी जो है उसके पीछे की भाई एक ही होती है ऐसा प्लैटो कहते हैं, knowledge is certain and infallible, knowledge क्या हो गई, knowledge हो दो गई, जो ideas में, realm of rationality, realm of ideas में जो rely करती है, उसमें होती है, वो होती है, certain and infallible, और इसी लिए प्लैटो कहते हैं, वर्चीव is knowledge, कि भाई, जो knowledge है, वही वर्चीव है, यानी प्लैटो क्या कहते हैं, यह जो materialistic दुनिया ह सिसमें तुम उल्जे हुए हो यह तो भायरियालेटी नहीं है लिखल दो जो वेदिक फिलोसफी ह।तो रहलम आइडिया से क्यों तूम जो अपने आसपास दे करें हो तुम ४ाने में लगें हो वत दो कीवल godt सत्र है वो तेक परचाहँ है Realty कि रियलिटी तो कुछ और है आप इसको जो वेधिक फिलोसफी है उससे भी करेट कर सकते हैं क्या होता ब्रह्म सत्याङ्ञ जगन विथ्या कि सत्य किया या वह तो ब्रह्म है और जो हम अपने आसपास देख रहा है है वो तो इपल जायत्त जगत्र मिथ्या तो हम किसमें लगे हुए है कि हम अपनी आसपास की मिथ्या में लगे हुए है लेकिन रेलीडी तो कुछ और ही है ऐसा प्लाटो कहते हैं लेकिन ब्रहम सत्य मित्या बृब्रहम हैं और इसमें जो सत्या प्लाटो के वर्ड औफ आईडियास में रेलाई करता है कि इस न है मिलेज है पर नॉलेज जो होती है वो एक ही हो सकती है और फिलोसफर जो होता है जिसके पास विजड़म होती है उसको उसके पास अपने जो बिलीफ होता है उसको प्रोब करने की उसकी पास रेशनलेटी होती है इसलिए उसको पता होता है कि क्या सत्य है क्या जूट है क्या सच है उसको कि आई यह इस्टे शेया झõi पांड़ेश तक पहुंचने के तो अग्ला पॉइंड कैना है मैंने बताए है तो यह नपीछ गुड्य आ ओपीनियुन वो सकते हैं उनके पीछे का जो sense a good smell and bad smell can be an opinion but the essence behind them is smell which is real which is real अब देखे अब प्लैटो क्या बोलते हैं यही जो higher reality of truth होता है कि जो इस जिसने यह जान लिया कि भाई यह तो आसपास जो हम जीए नहीं जो मेटरिलिस्टिक दुनिया है इसके पीछे क्या idea जो होते हैं वो रिया है और वही एक रियल knowledge है प्लैटो इस रियल knowledge को truth बोलते हैं और वो truth को क्या बोलते हैं forms आ गया ना क्या हो गया forms यह जो प्लैटो की जो idea है यहीं जो theory of ideas है यहीं है theory of forms वो क्या है ultimate object of appearance ultimate object of appearance क्या हो गया कि भाई जो हम अपने आसपास देख रहे हैं वो तो है नी कि सब्सक्राइब यह आ कि ब्रते ह процесс ना ultimate object of एक दू शटने जान लिया कि भाई यह तो reality है नहीं reality idea है उसने जान लिया कि भाई यहीं है ultimate object of color अभी तक हम जो देख रहे थे अभी तक जो हमें अब्जर्ब कर रहे थे अभी तक जो हमें अपियर लग रहा था वो तो असत्य था वो तो जूट था वो तो शेड़ो मात्र थी और reality क्या थी रियालिटी थी ultimate object of appearance जो कि realm of ideas में रिलाई करता है प्लैटो क्या कहते हैं कि यह जो reality होती है हम सब प्लैटो क्या कहते हैं कि common public है वो तो materialistic दुनिया हम फसी रहती है ठीक है वो जो अपने आसपास वो अपना खाना पूरती में लगी रहती है अपनी physical तो लगी रहती है physical results पूरी करने में तो अगर common public को अगर किसी भी इनसान को यह knowledge है ठीक है वो मानते हैं कि अपनी में जीते हैं और इसी के जस्ट अपोचें में आगे जाके पढ़ेंगी कि आती है Marx की थेiorी, Marx क्या बोलते हैं? Marx बोलते हैं कि भाई जो अमारे आसपास realistic दुनिया है, वही reality है और जो जितने भी ideological है, जो ideas हैं ideology है ये क्या होती है? False consciousness, ये जो false consciousness है ये create की जाती है बुर्जुवा क्लास के दोरा बुर्जुवा क्लास क्यों होते हैं? जो कि अमीर लोग थे माक्स के टाइम के जो capitalist लोग थे उनको माक्स बोलते हैं बुर्जुवा लोग और यह बुर्जुवा लोग ideas और ideology को create करते हैं अपने material दुनिया को sustain करने के लिए यानि माक्स की जो theory है वो just plateau के idealist theory के अगेंस्ट में आती है माक्स बोलते हैं कि भाई जो material दुनिया है वही सत्त है बागे सब्सक्राइब आपको गुम्रा करने के लिए बोला जा रहा है यह जो आइडिया की दुनिया है कौन बोलता है यह बोलते हैं माक्स जो की प्लेटो के अगेंस्ट में आते हैं अब इसके अगे ब्लेटो जो बोलते हो क्या बोलते रैसालिटी चाहिए देखो तुम यह जो आम दिमाग है जहांग तुम सोखते ए वह चंटे नामomme कर सकते कि नौर्मल दिमाग इस ही सोचे के कि नौर्मल दिमाग को चाहिए अ कि नॉर्मल दिमाग को क्या चाहिए बाई्टेरियलिस्टिक दुनिया अब जब नॉर्मल दिमाग को मैटेरियलिस्टिक दुनिया चाहिए, वो सुक चैन है उनने में खुश है तो उससे बते कि उसमें आप आइडियास के रेलं में उस जाहि peppsk त Tag प्रूब करने के लिए प्डटो जो है अपनी जीसे प्लेटो दुनिया बना ली ऐड़ीया कि रियल होता है ऑच आम जन आप और प्रूसर्ण नहीं पहलता है उसके उसके पास होती है तरह यह países को प्रूब्ष बिसस्ट करने के लिए कर तरह के कि उपमा जिसे हम बोल सकते ही कंपेर करना कि कई तरह के जो एनलोजी होती है कि आप क्या कहते है किसी और चीज से कंपेर करके आप अपनी चीज को प्रूव कर सकें तो उनका यूज करते हैं उसमें सबसे पहले क्या आती है एलिगरी ऑफ केव प्लाटो बोलते हैं कि भाई चाहिए बंदे हूए हैं और अंधेरा आप जो वह लोग हमेशा से बंदे हुए है वह जितनी उनकी याददास जाती है जितनी दूर तक ठीक है जिसा सोच सकते हैं पिछले पिछला अपना उसमें वह संवन्दल यह कि यह वह इस छैज जिसे बंदे मैं दूनिया में कई अब जो वुर्ण straACT जो बंधे हुए हैं उनकी लिए तो खाइ जो अपने असपस जो अंद्र कि रहे हैं वही ही रियालिटी दूबहां वही रियालिटी है उसलिए वह खुश है क्योंकि वह सोच ही नहीं सकते हैं कि इस अंधेरे के बाहर भी कोई दुनिया है वह यह सोच ही नहीं सकते हैं कि भाई इस गुफ़ा के बाहर भी रॉष्णी की दुनिया है जब वह यह चीज सोच ही नहीं सकते हैं कि इस गुफ़ा के पहार कोई दुनिया है तो उनके लिए रियालिटी क्या होगी जो वो अंधेरे में बंद हैं जो वो चेंस में बंद हैं वही उनके लिए रियालिटी होगी तो वो तो उसमें खुश है लेकिन यहीं पर आता है एक ट्विस्ट एक ऐसा इंसान आता है जो इनके साथ बंदा हु उनके में जाता है कहां जाता है वो उनकी में चला जाता है वह तो भौश्व सकते हो इसी दुनिया से तुम हो मैं आपने विज्डम के वल पे उस सच को धूरने जा रहा हूं और वह उसके साथी गण उसके मना करते कि नहीं भाई तुम यह क्या कर रहे हो यही तो कैव से बाहर आता है उसको दिखती है रोशनी की दुनिया उसको दिखता है अंदकार उसका मिट जाता है उसको खुली दुनिया दिखती है उसको हरी भरी दुनिया दिखती है तब उससे ऐसाथ होता है भाई जो मैं अबे तक जो जिन्देगी जी रहा था वो तो केवल शेड दुनिया है तो उसने अपनी से क्या प्राप्त कर लिया उसने क्या प्राप्त कर लिया उसने क्या प्राप्त कर लिया उसने प्राप्त कर लिया उसने प्राप्त कर लिया लेकिन अब इस इंसान के लिए जिसने अब तो प्राप्त कर लिया इसने खुद लेकिन आप इस इंसान के लिए problematic क्या हो गया दूसरे लोगों को समझाना जाके कि जोब भाई तुम यहां जो बंद हो तुम्हें नहीं पता है कि बाहर की दुनिया कैसी है लेकिंकि वो लोग विश्वासी नहीं करेंगे उसके ऊपर क्यों करेंगे क्यों कि अविद लोगों है कि भाई ऐसी कोई दुनिया एक्जिस्ट भी करती है जब उनको पता ही नहीं है कि ऐसी कोई दुनिया करती है तो वो कैसे उसके उबर विश्वास कर लेंगे तो यह जो भाई जिसके पास nationality थी जी इसके बास wisdom था जिससे उसने प्राप्त कर लिया सच को अब इसके मुझकिल बन जाता है दूसरे लोगों को बताना लेकरन केवल यही एक इंसान बनता है इस नहीं जाएंगे में यहीं इनसान जान लिए लेजे यही इंसान जिसने rationality थी जिसके पास तिनने सच को प्राप्त कर लिया वही इंसान जाएगा और दूसरे लोगों को समझाएगा उसका काम कहा है दूसरी लोगों को भी लेकर उसके बारे में सोचेगा तभी तो दूसरे लोगों को बता पाया अब देखें एक हो गई एक अब आती है दूसरी दूसरी एनलोजी क्या है दूसरी एनलोजी एनलोजी ऑफ दी सभस्वाइव क्या बोलते हैं कि भाई जो सॉक्रेटेस हैं उने पूछा लोकॉंसे ग्लोकॉंसे लगिए के पास रहे हम बात करते हैं रहे बाइश्योंसे पहें यह चीज बड़ नहीं है पर यह गुड़नेस क्या है हम कैसे बता सकते हैं कि क्या जीस गुड़ है चीज बैड है क्या चीज गुड़ नहीं है एक गुड़नेस है क्या आर्कों ने पूचा आप ग्लोकम से नॉर्माल इंसान लेकिन आइन सोाक्रेटिस प्रौ में फ्लोसफर तो ग्लोकम पूझते हैं स्कृृ डिस रोड़ा इन आते हैं ना सब्सक्राइब करता है तो सन क्या करता है सन हमें गाइड करता है टूथ की तरफ इसी तरह जो होती है दो गोड़नेश क्या होती है गोड़नेश गाईडकरती है एच सभी फिलोसफ हर पके पास वह ऊब्योस्すपर इस पर सब्सक्राइब करें पर और वो जो गुटनेस है वही हमें गइड करेंगी सूरज की तरह सं की तरह है अब हम बात करते हैं तीसरी एनलोजी की किया है अंगिक से चरे कि दूश्या और डिवाइड डिवाइड लाइन में क्या होता है जो बहुत है ईख से किसी कि रैस्ट इनसान की kसी पीसिक urging नहीं किया तो अभी तक वो में बिलीफ कर रहा है जो इसको बताया गिया ना तुम्हें जीवन जीना है वो सब करना है वो इसमें बिलीफ कर रहा है आह participate करना था सब्मार आच हope थीर है धीर है एक process gradual process है ना तो gradual process से वो दूसरे steps है पहुंचता है जहां पर अपने आसपास के objects पर मतलब खुद के sensual experience से मतलब plateau क्या बोलते हैं हम जो अपने बातों पर बिलीव नहीं कर रहा है अब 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 दूसरों की बता ही बात तो विश्वास नहीं कर रहा है अब विश्वास कर रहा है खुद के अबस्ट्रेक्शन क्या होगा अबित पाई अबस्ट्रेक्शनग और होता है इसके बार रहें सोचने लगेगा अभी तक वो ये दोनों जो स्टैप्स है ये दोनों आते है आइडिया आउव कमिंग में क्या होता है कि यह मैट START धूंडिया में जी रहा है वह वही बन रहा है दुनिया से बना रही है लेकिन Arabic में क्या हो रहा है आप यह थीर सब67berries एक रिशुनल बन इनसान बन रहा है आईडियों विकमिंग और फिर बाकि कि अभी जो दोने स्टेप के वो आएगे अईडियों पींग में अब उससे सच का पता चल रहा है अब वह आईडियों से आईडियों में जा रहा है अब दीसरे अब त्रक्सित उसके पीछे घ्रीड तेरा आइडिया धून रहा है उसको जनिक कुछिश कर रहा है जब चौथा स्टेप फाइनल स्टेप है वह आ जाएगा वह होगा भाई अब वह आइडिया की दुनिया पहुंच चुका है अब उसको पदा चल गया है कि दुनिया यह तो स्टेवल शैडव है रियालिटी कुछ और है वह आइडियास है वह उसमें पहुंच चुका है तो यह है त्यूरी ओफ डिवाइडिड लाइन एक दो तीन चार है ना इसी त्यूरी की वजह से प्लैटों को बोला जाता है आइडियास तिंकर इसके आगे भी त्यूरी ऑफ जस प्लैटों के सबसे बड़े पता किस ने किया है प्लैटों के ही स्टूडेंट ने एरिस्टॉटल ने एरिस्टॉटल जो की प्लैटों के स्टूडेंट थे उनों ने यह प्लैटों को सबसे ज़्यादा क्रिटिसाइज किया है उनकी त्यूरी ओफ पॉर्म को क्रिटिसाइज किया है एरिस्टॉटल क्या कहते हैं कि भाई जीवन जीने के लिए या सच को प् करंधे साथ थोड़े क्या कहते हैं उनको प्रूब करने की कोशिश करो उनको प्रूब करके तुर अपने स्यBirकसा जिनको संट्यौल जाथ अच्छे से होगा वह इस को प्रूबब कर सकेंगे आप त्रिफ सबसे आधरं इस ей तैन शेज़ उटे साइज क्रिटिसाइस किया है गोघ़े आइडिया और स्टेट कृिटिसाइस किया प्रक्रैटो को तो प्रेटो के इस ट्थूड़न से टो ट्नेक्स ट्यूट करें लोग चेंगे जैक और अनट से जो उडों किया क्रिटिसाइस कि गया Every संध्य के वा अम देखेंगे कैसे कृण करते हैं तुम्हें नहीं तुम इसको प्रूब कर सको ऑज़र्वेसेंज तुम जान सकते हो कि सच जहा हम दों सकते हैं स्टेट को सक्सेस बना पाएं तो जम वाला वीडियो करेंगे तो इसमें अच्छे जान लेंगे अभी के लिए जो थी आफ फॉर्म्स में इतना ही इसका है वो सारे जो प्लेटर के टिसिजम करेंगे तब देख लेंगे और इसका आपको बताई देगी क्या हो सकता है तो अल्टिमेट ऑब्जेक्ट ऑप एपिरेंस है ना एलिगरी ऑफ केव और यह सारा इतना इंपॉर्डेंट है कॉंसेट इतना आपको चले घरनी के लिए काफिय है तो आज की जो वीडियो थी आज कर जो टॉपिक था हमारा थियोरी ऑफ फॉर्म्स उसमें इतना ही हम आगी क के साथ लिया हमारे चैनल से जुड़े रहे हैं और देखिये यह एक्जाम क्रैक करने के लिए आपको कॉंसेप्ट फैक्ट्स पास्केर कोशिन बेपर्स रिवीजिन और बहुत सारी कोशिंस लगाने के बाद आप इस एक्जाम को इसली क्रैक कर सकते हैं और यह एक्जाम मे फैक्ट्स कोश्चन सबकोश आपका आराम से हो जाएगा स्मार्ट ली हो जाएगा अगर आप हमारा साथ देंगे आप भी हमारे साथ डिसिप्लेंड रहेंगे तो आप बड़े ही इसली तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से आप जेन्यू बीएचिव है ना है एक्जिव जैसे फ्रेमीर इनिवसिटी अपनी मास्टर कम्प्लेट कर पाएंगे तो आपको केवल इतना करना है कि आपको यह WhatsApp नमबर इसमें केवल आपको मैसेज करना है अपने नाम और जिस कोर्स में यानि आपका अपने नाम दिवेच दीजे आप बेचे आपको भाई में पॉलिक तो आज की वीडियो में केवाल इतना ही आगे की वीडियो के लिए हम इसे जोड़े रहे हमारे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें धन्यवाद